नमस्कार, मैं सतीश मेहरा। भारतीय खिलाड़ियों, विशेषकर हरियाणा और पंजाब के खिलाड़ियों के लिए अच्छी खबर नहीं है। ग्लासगो में आगामी 2026 में होने वाले राष्ट्रमंडल खेलों से क्रिकेट, हॉकी, कुश्ती और शूटिंग को बाहर किया गया है, जो विशेषकर भारत के खेल जगत और भारत के खिलाड़ियों के लिए दुख पहुंचाने वाला समाचार है। भारत के खिलाड़ियों ने पेरिस ओलंपिक में हॉकी, कुश्ती और शूटिंग में अपना परचम फहराया था। पेरिस ओलंपिक में भारत ने हॉकी में कांस्य पदक और शूटिंग में तीन पदक हासिल किए थे। इसी प्रकार कुश्ती में भी भारत ने पदक हासिल किए थे। क्रिकेट में पूरी दुनिया में भारत का डंका बजता है। राष्ट्रमंडल खेलों की बात की जाए तो इनमें भारत की पुरुष हॉकी टीम ने अब तक तीन रजत और दो कांस्य पदक जीते हैं, जबकि महिलाओं ने 2002 के खेलों में ऐतिहासिक स्वर्ण पदक सहित तीन पदक जीते हैं। बैडमिंटन में भारत ने 10 स्वर्ण सहित कुल 31 पदक जीते हैं। निशानेबाजी में भारत ने 135 पदक जीते हैं, जिनमें तिरसठ स्वर्ण पदक शामिल हैं। इन खेलों को राष्ट्रीय राष्ट्रमंडल खेलों से बाहर किए जाने पर हमारे देश के खिलाड़ी इन खेलों में भाग नहीं ले पाएंगे। इन सभी खेलों में ज्यादातर हरियाणा और पंजाब के खिलाड़ी रहे हैं, इसलिए ग्लासगो खेलों में क्रिकेट, कुश्ती, हॉकी, बैडमिंटन और शूटिंग को बाहर किया जाना न केवल हरियाणा और पंजाब के खिलाड़ियों के लिए बल्कि देश के खिलाड़ियों के लिए एक बड़ा झटका है। मेजबान शहर ग्लासगो खेलों में खर्च होने वाले व्यय में कटौती करना चाहता है, लेकिन अभी तक अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ और राष्ट्रमंडल खेल महासंघ दोनों इस पर चुप्पी साधे हुए हैं। ग्लासगो खेलों के आयोजन में नेटबॉल और रोड रेसिंग को भी खेलों से हटाना चाहते हैं। यह आयोजन पहले ऑस्ट्रेलिया के विक्टोरिया में होना था, पर वह बढ़ती लागत के कारण मेजबानी से हट गया था। इसके बाद स्कॉटलैंड ने मेजबानी के लिए कदम बढ़ाया। खबर यह मिली है कि इस आयोजन में मात्र 10 खेल शामिल किए जाएंगे, जबकि बर्मिंघम 2022 में 19 खेल शामिल थे। ग्लासगो राष्ट्रमंडल खेलों से इन खेलों को हटाया जाना बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण है। हमारे देश के खेल संघों को इस बारे संज्ञान लेने की सख्त जरूरत है।